जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, यदि आप single subject political science का जो है असाइनमेंट पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जो है कैसे और कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी पीडीएफ फाइल साथियों आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं और असाइनमेंट जमा करने का जो लास्ट डेट है साथियों वो क्या है, इन सब के बारे में हम आपको एक एक करके पूरी विस्तृत डिटेल, पूरी विस्तृत जानकारी इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली साथियों हम आपको बता दें, यदि आप single subject U P R T O Prayagraj से आप Political Science से अध्ययन कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं साथियों, और उसका असाइनमेंट पेपर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट से आकर डाउनलोड कर सकते हैं। यदि वहाँ से आप इसको डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जाकर इसकी पीडीएफ फाइल को आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको जब इसकी पीडीएफ फाइल को आप डाउनलोड करेंगे तो ये आपके सामने देखिए इस प्रकार से ओपन होकर आएगा। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा एकल विषय में द्विवर्षीय प्रमाण पत्र कार्यक्रम कला यानी सी सी एस एस। ठीक है, यहाँ पे आपको विषय देखिए दिया गया है Political Science यानी राजनीति विज्ञान। यहाँ पे आपको जो आपका सब्जेक्ट कोड होता है वो देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट कोड दिया गया है। और ये जो आपका एक पेपर होता है साथियों, क्या होता है, जो आपका असाइनमेंट का एक पेपर होता है वो तीस नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है? जो आपका असाइनमेंट का एक पेपर होता है वो तीस नंबर का होता है और प्लस सत्तर नंबर का जो आपका होता है वो थ्योरी होता है। ठीक है, क्या होता है, सत्तर नंबर का आपका थ्योरी होता है और तीस नंबर का आपका ये असाइनमेंट पेपर होता है। टोटल आपके सौ नंबर का जो है एक पेपर आपका होता है। और इसमें जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो देखिए दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले आपका जो सेक्शन ए है, सबसे पहले आपका सेक्शन ए होता है और सेक्शन ए में जो आपका क्वेश्चन यहाँ पे देखिए पूछा गया है वह दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है, जिनका उत्तर आपको आठ सौ से लेकर एक हज़ार शब्दों में लिखने होते हैं और सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होते हैं। ठीक है, और सेक्शन ए में टोटल आपके तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने? टोटल तीन क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका पूछा गया है। पहला आपका है कि राजनीति विज्ञान की परिभाषा दीजिए, इसके अध्ययन के आधुनिक उपागम क्या है उसके बारे में आपको लिखना है। ये एक नंबर, एक मतलब एक क्वेश्चन आपका ये छः नंबर का होता है। टोटल आपके देखिए छः दूनी बारह, छः त्रिक अट्ठारह, यानी तीनों क्वेश्चन आपके कितने नंबर के हैं? अट्ठारह नंबर के। और इनके उत्तर आपको क्या करना है, आठ सौ से लेकर एक हज़ार शब्द में लिखना है। इसके बाद आपको जाता है सेक्शन बी। ठीक है, सेक्शन बी वाला जो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपका जो है देखिए लघुत्तरीय प्रश्न होता है। इनका उत्तर आपको जो लिखना होता है वो दो सौ से लेकर तीन सौ शब्दों में लिखना होता है और ये सभी प्रश्न आपके क्या हैं, अनिवार्य हैं। ठीक है, और इसमें जो आपके सेक्शन बी में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पर देखिए टोटल जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी छः क्वेश्चन यहाँ पे आपका पूछा गया और प्लस तीन क्वेश्चन आपका दीर्घ होती है, यानी टोटल आपके नौ क्वेश्चन है एक असाइनमेंट पेपर में। ठीक है, और ये जो आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है, इनका जो एक क्वेश्चन है आपका वो दो नंबर का है और जो आपका दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन है उनके जो एक क्वेश्चन होंगे वो आपके छः नंबर के होंगे। ठीक है, और कितने आपके इसमें पेपर हैं, यहाँ आपको पेपर भी दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन पूछा गया है, विधि का अर्थ स्पष्ट कीजिए, ठीक है। एक कल्याणकारी राज्य की क्या विशेषता होती है, इसके बारे में आपको लिखना है। टोटल आपको जो पेपर होता है हम आपको दिखाते हैं। यहाँ देखिए आपका पहला पेपर है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे आपको दिया गया C double S P S zero one, यानी ये आपका पहला पेपर है। इसके बाद आपका जाता है, यहाँ देखिए आपका दूसरा पेपर है C double S zero two, और भी आप नीचे आएंगे, ये देखिए आपका तीसरा पेपर है C double S P S zero three. इसके नीचे आपका देखिए यहाँ पे चौथा पेपर है C double S zero four, और यहाँ पे देखिए आपको लास्ट में दिया गया है C double S zero five, यानी टोटल ये आपका पाँचवा पेपर है। यानी टोटल यहाँ पे जो आपका दिया गया टोटल आपका पाँच पेपर है, ठीक है। और एक जो पेपर साथ में वो आपका तीस नंबर का है, ठीक है। तो पांचों पेपर आपका हो जाएगा पाँच गुणे तीस आप कर देंगे तो आपका हो जाएगा पाँच तिहाई पंद्रह, यानी डेढ़ सौ नंबर का आपका ये जो है, डेढ़ सौ नंबर क्या है, डेढ़ सौ नंबर का आपका assignment पेपर होता है, ठीक है। और एक पेपर में आपको कम से कम जो है, कम से कम आपको पच्चीस से लेकर अट्ठाईस नंबर तो मिल ही जाएगा, यदि आप अच्छे ढंग से सही तरीके से उसकी सही हेडिंग डालकर अपना असाइनमेंट लिखकर आप अपने एच डी सेंटर में जमा करते हैं तो आपको पच्चीस में से अट्ठाईस नंबर क्या है, पच्चीस से अट्ठाईस नंबर आपको ज़रूर मिल जाते हैं, ठीक है। तो यदि आपको हमारी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, छोटी जानकारी आपके लिए हेल्पफुल है, आपको अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसके अलावा भी यदि आपको में कोई डाउट, कोई क्वेश्चन रह गया साथियों, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।